Hello friends, welcome to my channel सरकारी इन्फो गुरु। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं ग्राम पंचायत भर्ती को लेकर, जिसमें अट्ठावन हज़ार पदों पर भर्ती निकली है। कितने दोस्तों? अट्ठावन हज़ार पदों पर भर्ती निकली हुई है। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं, जिसमें कि मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन होना अनिवार्य है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। और दोस्तों, बात करता हूं मैं इसका आपको फॉर्म कैसे मिलेगा आपके लिए। मैं इस फॉर्म का आपको एक डिस्क्रिप्शन में लिंक देने वाला हूं, जहां जाकर आप फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं और कहां आपको जमा करना है उसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं, तो उसके लिए बने रहिए। तो दोस्तों, अगर मैं बात करूं भर्ती प्रोसेस के बारे में, तो जो भर्ती होने वाली है ग्राम पंचायत द्वारा डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आवेदन जो होने वाले हैं वो 30 जुलाई 2021 से शुरू होकर 1 अगस्त 2021 तक चलने वाले हैं। अगर मैं बात करूं दोस्तों, जिला पंचायत अधिकारी के पास आपके फॉर्म कब से कब तक फॉरवर्ड किए जाएंगे, वो फॉरवर्ड किए जाने वाले हैं 2 अगस्त 2021 से 17 अगस्त 2021 तक। अगर मैं बात करूं जिला पंचायत राज अधिकारी कार्यालय के विकासखंड अधिकारी के कार्यालय में प्राप्त आवेदन पत्रों को संबंधित ग्राम पंचायत में उपलब्ध कराया जाना, तो वो 18 अगस्त 2021 से 23 अगस्त 2021 तक किए जाने हैं। और दोस्तों, अगर मैं बात ग्राम पंचायत में प्राप्त आवेदन पत्रों की श्रेष्ठता सूची यानी मेरिट लिस्ट जो तैयार होने वाली है वो होने वाली है 24 अगस्त के बाद से। तो दोस्तों, अगर मैं बात करूं कि ये भर्ती किस प्रोसेस के आधार पर की जाएगी, तो इसमें आपकी हाई स्कूल प्लस इंटर की जितनी भी परसेंटेज होने वाली है उसके दोनों परसेंटेज को जोड़कर दो से भाग दिया जाएगा। जिसकी मेरिट मतलब जिसके परसेंटेज अधिक होने वाली है उसको प्रायोरिटी सबसे पहले दी जाएगी। अगर मैं दोस्तों बात करूं अगर फाइनल भर्ती के बारे में, तो आपकी भर्ती 8 सितंबर 2021 तक कंप्लीट कर करा दी जाएगी। अगर दोस्तों मैं बात करूं कि इसकी क्वालिफिकेशन क्या होने वाली है, तो क्वालिफिकेशन के लिए पंचायत सहायक अकाउंटेंट कम डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जो क्वालिफिकेशन जो होने वाली है, इसके अनुसार न्यूनतम जो शैक्षणिक योग्यता यूपी बोर्ड द्वारा संचालित इंटरमीडिएट इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तीर्ण हो तथा उसके समक्ष मान्यता प्राप्त कोई भी क्वालिफिकेशन चलने वाली है। तो दोस्तों, अगर मैं एज की बात करूं, इसमें एज कितनी होने वाली है, तो चयन न्यूनतम 1 जुलाई 2020 को 18 वर्ष और अधिकतम 40 वर्ष, एस सी, एस टी और ओबीसी के लिए 5 वर्ष की अतिरिक्त छूट है। आवेदक उसी ग्राम का निवासी होना चाहिए जो पंचायत जिस श्रेणी में आरक्षित है, उन पंचायतों ने उसी आरक्षित श्रेणी के पंचायत सहायक का चयन किया जाएगा। दोस्तों, इसमें सभी कैटेगरी के आवेदन कर सकते हैं, परंतु S C, S T, O B C के लिए 5 साल का रिलैक्सेशन है, जिसमें आठ अधिकतम न्यूनतम उम्र की बात करूँ तो 18 वर्ष, अधिकतम उम्र की बात करें तो 40 वर्ष होने वाली है।
तो दोस्तों, अगर मैं बात करूँ फॉर्म आपको किस तरह से भरना है तो यहाँ आपके लिए एक फ़ोटो लगाना है, अपना आवेदक का नाम, माता-पिता का नाम। उम्मीद है आप अच्छी तरह से, अगर कोई भी कंफ्यूजन होता आपको फॉर्म को भरने के लिए तो दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगर दोस्तों मैं बात करूँ शैक्षणिक योग्यता किस तरह से भरनी है तो यहाँ परीक्षा का नाम भरना है, परीक्षा उत्तीर्ण करने का वर्ष भरना है। यहाँ दोस्तों आपको लिए भरना है कि किस वर्ष आपने जो है बोर्ड किस वर्ष पास किया था, बोर्ड का नाम, विषय कौन-कौन से विषय से आपने हाई स्कूल पास किया था, यहाँ इंटर का भरना है। और दोस्तों अगर मैं बात करूँ कि ये आपको फॉर्म कहाँ से मिलने वाला है तो मैं आपके लिए अपने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक देने वाला हूँ, जहाँ से क्लिक करके आपको आप फॉर्म आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं और अपने सभी डॉक्यूमेंट के साथ संलग्न करके ही आप जो है फॉर्म को जमा करें। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं ये आपको फॉर्म कहां जमा करना है तो अपने सभी डॉक्यूमेंट को आप लगाकर ग्राम प्रधान के पास जाएं और उन्हें अपना फॉर्म दे दें, जिससे कि आपके ग्राम प्रधान आपका फॉर्म ब्लॉक में जमा कर देंगे, जिससे आपका काम आसानी से हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो दोस्तों प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। तब तक के लिए टेक केयर।